yogvasisth के उत्पत्ति प्रकरण में भगवान श्री राम ऋषि वशिष्ठ से आगे पूछते हैं कि मुनिवर, जो अविद्या वास्तव में है ही नहीं, उसने सबको वश में कर लिया है, यह कैसी विचित्र बात है। तब ऋषि वशिष्ठ कहते हैं, निष्पाप रघुनंदन, इस संसार में काठ और दीवार के समान जड़ देह कुछ भी नहीं है। वास्तव में इसकी सत्ता नहीं है। इस चित्त ने ही स्वप्न के संसार की भांति इसकी कल्पना कर ली है। श्री राम, अज्ञानी जीवात्मा को ये अनंत शारीरिक सुख दुख होते हैं, किंतु ज्ञानी महात्मा पुरुष को ये बिल्कुल नहीं होते, क्योंकि वे परमात्मा के यथार्थ स्वरूप को जान गए हैं। देह जड़ है, अतएव वह दुख का अनुभव नहीं कर सकता। देहाभिमानी जीवात्मा ही अविवेक के कारण दुखी होता है। यह अविवेक या अविचार अतिशय अज्ञान के कारण है। अज्ञान ही समस्त दुखों का हेतु है। एकमात्र अविवेक रूपी दोष के कारण ही जीवात्मा शुभ अशुभ कर्मों के सुख दुख आदि फलों का भोक्ता बना है। ठीक उसी तरह जैसे रेशम का कीड़ा अज्ञानवश ही रेशम के कोश में बंधन को प्राप्त होता है, अविवेक रूपी रोग से बंधा हुआ, विचित्र वृत्तियों से युक्त मन नाना आकृतियों में विचरण करता हुआ चक्र के समान घूमता रहता है। श्री राम, जैसे घर का मालिक घर में अनेक प्रकार की चेष्टाएं करता है, किंतु जड़ गृह स्वयं कुछ भी नहीं करता, उसी तरह शरीर में जीवात्मा ही विविध चेष्टाएं करता है, शरीर नहीं। तब श्री राम पूछते हैं, भगवन, आप संपूर्ण तत्ववेत्ताओं में श्रेष्ठ हैं। सिद्धि देने वाली ज्ञान की सात भूमिकाओं का स्वरूप कैसा है, यह मुझे संक्षेप से बताएं। तब ऋषि वशिष्ठ कहते हैं, रघुनंदन, अज्ञान की सात भूमिकाएं हैं और ज्ञान की भी सात भूमिकाएं हैं। फिर गुणों की विचित्रता से इन दोनों के दूसरे दूसरे असंख्य भेद हैं।
आत्मस्वरूप में अनादिकाल से अज्ञान का आरोप है। उस अज्ञान की ये सात भूमिकाएं हैं जिन्हें सुनो। बीज जागृत, जागृत, महाजागृत, जागृत स्वप्न, स्वप्न, स्वप्न जागृत और सुषुप्ति। इस तरह अज्ञान के ये सात भेद हैं। ये सातों भेद फिर एक दूसरे से संयुक्त होकर अनेक नाम धारण करते हैं। अब तुम इस सप्तविध अज्ञान के लक्षण सुनो। महासर्ग के आदि में चिन्मय परमात्मा से जो प्रथम नाम निर्देश से रहित एवं विशुद्ध व्यष्टि चेतन प्रकट होता है, वह भविष्य में होने वाले चित्त और जीव आदि संज्ञा शब्दों तथा उनके अर्थों का भाजन होकर जागृत अवस्था के बीज रूप में स्थित होता है, क्योंकि वह महाप्रलय के समय भी परमात्मा में बीज रूप से ही था, इसलिए बीज जागृत कहलाता है। यह अज्ञान की नूतन अवस्था है। अब तुम जागृत संसार का वर्णन सुनो। नवजात बीज जागृत के पश्चात यह स्थूल देह मैं हूं, यह देह, यह भोग्य पदार्थ समूह मेरा है, ऐसी जो अपने भीतर प्रतीति होती है उसे जागृत कहते हैं। यह देह मैं हूँ, यह भोग्य समूह मेरा है। इस जागृत प्रतीति के उत्पन्न होने के पश्चात जन्मांतर के अभ्यास से दृढ़ हुई जो प्रतीति स्फुरित होती है उसे महाजाग्रत कहा गया है। जागृत पुरुष का अदृढ़ या दृढ़ जो सर्वथा तन्मयात्मक मनोराज्य है उसी को जागृत स्वप्न कहते हैं। दो चंद्रमाओं का दर्शन, सीपी में चांदी की प्रतीति और मृग तृष्णा आदि भेद की तरह अभ्यासवश जागृत भाव को प्राप्त स्वप्न मनोराज्य अनेक प्रकार का होता है। उसे मैंने थोड़े ही समय तक देखा, वह सत्य भी नहीं है। नींद के समय अनुभव में आई हुई बातों के विषय में नींद के अंत में जो ऐसी प्रतीति होती है उसे स्वप्न कहा गया है। वह स्वप्न अज्ञ पुरुष की महाजाग्रत अवस्था में स्थित स्थूल शरीर के कंठ से लेकर हृदय पर्यंत नाड़ी प्रदेश में प्रकट होता है। चिरकाल तक दर्शन के अभाव से जो विकसित नहीं हुआ, वह महाशरीर वाला दृढ़ अभिमान ही स्वप्न है। सुदृढ़ अभिनिवेश से या चिरस्थायित्व की कल्पना से पुष्ट होकर जागृत भाव को प्राप्त हुआ स्वप्न महाजागृत की समता प्राप्त कर लेता है। इस अवस्था को प्राप्त हुआ स्वप्न स्वप्न जागृत माना गया है। पूर्वोक्त छहों अवस्थाओं का परित्याग करने पर जो जीव की जड़ अवस्था है, वही भावी दुखों का बोध कराने वाले बीज रूप अज्ञान से संपन्न सुषुप्ति कही गई है। रघुनंदन, इस प्रकार सात प्रकार की अज्ञान भूमिकाओं का मैंने वर्णन किया। यह नाना प्रकार के विकारों तथा लोकांतरों के भेदों से युक्त होने के कारण निंद्य एवं त्याज्य बताई गई है। निष्पाप रघुनंदन, अब मैं सात प्रकार की ज्ञान भूमिकाओं का वर्णन करता हूँ। इसे सुनो। पहली ज्ञान भूमिका शुभेच्छा बताई गई, दूसरी विचारणा, तीसरी तनुमानसा, चौथी सत्व आपत्ति, पांचवी असंसक्ति, छठी पदार्था भावना और सातवीं तुर्यगा। इस प्रकार ये ज्ञान की सात भूमिकाएँ मानी गई हैं। अब इनका विस्तार से वर्णन सुनो। मैं मूढ़ होकर ही क्यों स्थित रहूँ? मैं शास्त्रों और सत्पुरुषों के द्वारा जानकर तत्व का साक्षात्कार करूँगा। इस प्रकार वैराग्यपूर्वक केवल मोक्ष की इच्छा होने को ज्ञानी जनों ने शुभेच्छा कहा है। शास्त्रों के अध्ययन, मनन और सत्पुरुषों के संग तथा विवेक वैराग्य के अभ्यास पूर्वक सदाचार में प्रवृत्त होना, यह विचारणा नाम की भूमिका कही जाती है। उपर्युक्त शुभेच्छा और विचारणा के द्वारा इंद्रियों के विषय भोगों में आसक्ति का अभाव होना और अनासक्त होकर संसार में विचरण करना, यह तनुमानसा है। इसमें मन शुद्ध होकर सूक्ष्मता को प्राप्त हो जाता है, इसलिए इसे तनुमानसा कहते हैं।
ऊपर बताई हुई शुभेच्छा, श्रवण, विचारणा, मनन और तनुमानसा निदिध्यासन भूमिकाओं के अभ्यास से चित्त के सांसारिक विषयों से अत्यंत विरक्त हो जाने के बाद में उसके प्रभाव से आत्मा का शुद्ध तथा सत्य स्वरूप परमात्मा में तदरूप हो जाना सत्व आपत्ति कहा गया है। शुभेच्छा, विचारणा, तनुमानसा, सत्व आपत्ति इन चारों के सिद्ध हो जाने पर स्वाभाविक अभ्यास से चित्त के बाह्य अभ्यंतर सभी विषय संस्कारों से अत्यंत असंग संबंध विच्छेद हो जाने पर अंतःकरण का समाधि में आरूढ़ स्थिर हो जाना असंशक्ति नाम की पांचवी भूमिका कहा गया है। उपर्युक्त पांचों भूमिकाओं के सिद्ध हो जाने पर स्वाभाविक अभ्यास से उस ज्ञानी महात्मा की आत्मा रामता के प्रभाव से उसके अंतःकरण में संसार के पदार्थों का अत्यंत अभाव सा हो जाता है, जिससे उसे बाहर भीतर के किसी भी पदार्थ का स्वयं भान नहीं होता। दूसरों के द्वारा प्रयत्न पूर्वक चिरकाल तक प्रेरणा करने पर ही कभी किसी पदार्थ का भान होता है। इसलिए उसके अंतःकरण की पदार्था भावना नाम की छठी भूमिका होती है। उपर्युक्त सभी भूमिकाओं के सिद्ध हो जाने पर स्वाभाविक चिरकाल तक अभ्यास होने से जिस अवस्था में दूसरों के द्वारा प्रयत्न पूर्वक प्रेरित करने पर भी भेद रूप संसार की सत्ता स्फूर्ति की उपलब्धि नहीं होती, परंतु अपने आत्मभाव में स्वाभाविक निष्ठा रहती है, उस स्थिति को उसके अंतःकरण की तुर्यगा भूमिका जानना चाहिए। यह तुर्यावस्था जीवन मुक्त पुरुषों में इस शरीर में रहते हुए ही विद्यमान रहती है। इस देह का अंत होने पर विदेह मुक्ति का विषय साक्षात तुर्यातीत ब्रह्म ही है, अतः भूमिकाओं में उसकी गणना नहीं होती। श्री राम जो महाभाग सातवीं भूमिका में पहुंच गए हैं, वे आत्मा राम महात्मा महत्पद परब्रह्म को प्राप्त हो चुके हैं। जीवन मुक्त पुरुष सुख दुख में आसक्त नहीं होते, केवल देह यात्रा के लिए छठी भूमिका में कुछ कार्य करते हैं अथवा सातवीं भूमिका में नहीं भी करते। पूर्वोक्त महात्मा पार्श्ववर्ती पुरुषों द्वारा बोधित होकर उन उन आश्रमों में स्थित पुरुषों की आचार परंपरा से प्राप्त संपूर्ण सदाचारों का ही सावधान की भांति पालन करते हैं। उनका वह आचार फल की कामना और आसक्ति नामक दोषों से रहित होता है। वे अपने आत्मा में ही रमण करने के कारण बाह्य विषयों से विरत होते हैं। अतः उन्हें जगत के व्यवहार उसी तरह सुख नहीं दे पाते, जैसे गाढ़ नींद में सोए हुए पुरुष को दर्शनीय रूप सौंदर्य से सुशोभित स्त्रियाँ नहीं सुख दे सकती। ज्ञान की ये सात भूमिकाएँ विवेकी पुरुषों को ही प्राप्त होती हैं। इस ज्ञान दशा को प्राप्त हुए पुरुष अंत्यज, मूक, चांडाल, धर्मव्याध, गुह, भील और शबरी आदि भी सदेह, जीवन मुक्त अथवा विदेह मुक्त हुई हैं। इसमें संशय नहीं है। चेतन और जड़ की ग्रंथि का विच्छेद ही ज्ञान है। उसके प्राप्त होने पर मुक्ति हो जाती है, क्योंकि मृग तृष्णा में जल बुद्धि अथवा रज्जु में सर्प बुद्धि आदि का जो बोध है, वैसा ही चेतन और जड़ की ग्रंथि का विच्छेद भी है। कुछ लोग एक ही जन्म में क्रमशः ज्ञान की सारी भूमिकाओं को प्राप्त हो जाते हैं। कोई कोई एक, दो या तीन भूमिकाओं तक ही पहुँच पाते हैं। कोई छह भूमिकाओं को प्राप्त होते हैं। कोई एकमात्र सातवीं भूमिका में ही स्थित रहते हैं। कोई तीन भूमिकाओं तक जाते हैं। कोई अंतिम भूमिका में पहुँच जाते हैं। कोई चार भूमिकाओं को प्राप्त होते हैं। कोई ज्ञान भूमिका के एक अंश तक ही पहुँच पाते हैं। ऐसे जो उन भूमिकाओं में पहुंचकर उत्तरोत्तर उत्कृष्ट स्थानों पर विजय पाते जाते हैं, वे महात्मा निश्चय ही वंदनीय हैं। उन्होंने इंद्रिय रूपी शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर ली है। उस चतुर्थ ज्ञान भूमिका जीवन मुक्त अवस्था में पहुँच जाने पर सम्राट, भूमंडल का राजा और विराट देवलोक का राजा भी तिनके के समान तुच्छ प्रतीत होता है, क्योंकि वे ज्ञानी महात्मा उस अवस्था में परम पद को प्राप्त हो जाते हैं।